हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में द Foodie Kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए होममेड पनीर टिक्के की रेसिपी, जो खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट, डिलीशियस, सबके काफ़ी फेवरेट होती है। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं अब हम लोग हमारे पनीर टिक्के की, जो कि घर पर ही आप इसे आसानी से बना सकते हैं। चलिए, जिसके लिए फ्रेंड्स मैंने ये पनीर लिया, ये मैंने फाइव के जी पनीर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, पनीर को हम लोग कटिंग कर लेंगे, जो भी साइज़ रखना चाहो आप वो रख सकते हो। पनीर टिक्का सबको काफ़ी पसंद आता है। देखिए अब हम एक बाउल लेंगे, दो चम्मच बेसन लेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे, आधी चम्मच हम लोग इसके अंदर हल्दी पाउडर लेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक लेंगे स्वाद के अनुसार, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च लेंगे, एक चम्मच चाट मसाला, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, कस्तूरी मेथी लेंगे, एक चम्मच गरम मसाला लेंगे। अब हम इसमें दही लेंगे, चार बड़े चम्मच मैं इसके अंदर दही के ले रही हूँ और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने प्याज ली है, शिमला मिर्च ली है, टमाटर लिया है, इन सबको मैंने इस तरीके से काट लिया है। चलिए हम लोग मसाला तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने दो चम्मच सरसों का तेल लिया। तेल को हम लोग अच्छे से गर्म कर लेंगे और हमारे मसाले के अंदर हम लोग इसका एक तड़का लगाएंगे, जिससे कि मसाले के अंदर एक अच्छी सी खुशबू आए। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसके अंदर तेल देखिए हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, वो इसके अंदर मिक्स कर देंगे। इसी से पनीर टिक्के में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट बनके तैयार होएगा हमारा। ये देखिए इस तरीके से हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए बैटर को हमने इस तरीके का बनाया है। अब हम इसके अंदर हमारे पनीर को मिक्स कर देंगे, प्याज डालेंगे और शिमला मिर्च डालेंगे और टमाटर डालेंगे। अगर मसाला आपका थोड़ा थिक लगे तो उसमें आप हल्का सा पानी डाल के उसको थोड़ा सा इस तरीके का बैटर बना लेना। अच्छे से हम लोग इन सबको मिक्स करेंगे ताकि मसाला इसके ऊपर अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। देखिए मसाला इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो चुका है। चलिए अब हम लोग बनाते हैं हमारे पनीर टिक्का को। देखिए इस तरीके की मैंने स्टिक ले ली है। इसके अंदर हम लोग हमारे पनीर को, शिमला मिर्च को, प्याज को, इन सबको इस तरीके से इसके अंदर डाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने हमारे पनीर टिक्के को इस तरीके से स्टिक में डाल दिया है। चलिए अब हम लोग हमारे पनीर टिक्के को बनाते हैं। देखिए इस तरीके की मैंने जाली ले ली है, उसके ऊपर हम लोग हमारे पनीर को बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे सेक लेंगे। सेकने से काफ़ी अधिक स्वादिष्ट हमारा पनीर टिक्का बनके तैयार होएगा फ्रेंड्स।
चारों तरफ़ से हम लोग इसे अलट पलट करके सेक लेंगे इस तरीके से। देखिए, गैस की फ्लेम हम लोग धीमी रखेंगे, धीमी ही गैस की फ्लेम पे हम लोग इसे सेकेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे पनीर टिक्का सिक के तैयार हो चुका है। गैस की फ्लेम को अब हम लोग बंद कर देंगे। देखिए, काफ़ी अधिक स्वादिष्ट हमारा पनीर टिक्का घर पर ही बनके तैयार होएगा। चलिए अब हम लोग, अगर हमारे पास स्टिक नहीं है तो हम लोग इसे तवे पे भी इसे सेक के बना सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम लोग बटर लगा देंगे। उसके ऊपर इस तरीके से हम लोग पनीर टिक्के की स्लाइस को इसके ऊपर रख देंगे। बटर के अंदर हम लोग इसे फ्राई कर लेंगे। इससे भी काफ़ी अधिक स्वादिष्ट हमारा पनीर टिक्का बनके तैयार होएगा। चारों तरफ़ से हम लोग इसे अलट पलट करके सेक लेंगे फ्रेंड्स। इस तरीके से ये देखिए, इससे भी काफ़ी अधिक स्वादिष्ट हमारा पनीर टिक्का बनके तैयार होएगा फ्रेंड्स। अगर आपके पास स्टिक नहीं है तो आप ऐसे भी तवे के ऊपर पनीर को और शिमला मिर्च, प्याज को फ्राई कर सकते हैं बटर के अंदर। उससे भी काफ़ी अधिक स्वादिष्ट बनके तैयार होएगी हमारी ये रेसिपी। बिना स्टिक के भी आप लोग इस तरीके से इन्हें सेक सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम लोग इसे तवे के ऊपर सेक लेंगे पनीर को, प्याज को, शिमला मिर्च को और हमारे टमाटर को। देखिए इस तरीके से फ्रेंड्स, बिना स्टिक के भी आप लोग इस तरीके से इन्हें बटर के अंदर फ्राई कर सकते हैं। इससे भी काफ़ी अधिक स्वादिष्ट हमारा पनीर टिक्का बनके तैयार है। देखिए इस तरीके से हमारी सब्जी या पनीर वगैरह सिक के तैयार होंगे। देखिए अब हम लोग बनाते हैं इसके साथ की चटनी, जिसके लिए मैंने धनिया लिया है, एक बड़ी प्याज ली है, लहसुन ली है, हरी मिर्च लेंगे, नमक लेंगे स्वाद के अनुसार, आधी चम्मच हींग लेंगे, हींग से काफ़ी अधिक स्वादिष्ट हमारी चटनी बनके तैयार होगी। काला नमक लेंगे और एक चम्मच चाट मसाला लेंगे, दही लेंगे, दही से काफ़ी अधिक स्वादिष्ट हमारी चटनी बनके तैयार होगी। चार बड़े चम्मच मैंने दही के लिए हैं। देखिए फ्रेंड, चटनी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। अब हमने इसे एक बाउल में निकाली। अब हम इसमें दो चम्मच और दही इसको इस तरीके से मिक्स कर देंगे। देखिए लग रही ना हमारी पनीर टिक्के के साथ खाए जाने वाली चटनी। देखिए फ्रेंड्स, पनीर टिक्का हमारा इस तरीके से हमने बना के रख लिया है। चलिए अब हम लोग तैयार करते हैं हमारी रेसिपी को। देखिए जो मसाला हमने तैयार किया था वो इसके अंदर हम लोग डालेंगे। एक चम्मच हम लोग मसाला डालेंगे और पनीर को इसके अंदर डाल देंगे। पनीर, शिमला मिर्च, प्याज, वो सबको हम लोग इसके अंदर डाल देंगे। अब हम इसके अंदर धनिया की चटनी को डालेंगे। एक चम्मच धनिया की चटनी डाली है हमने। अब हम इसके अंदर अमूल क्रीम डालेंगे।
और बटर डालेंगे। ये देखिए, इससे काफ़ी अधिक स्वादिष्ट हमारी रेसिपी बनके तैयार होएगी। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए, ग्रेवी वाला हमारा पनीर टिक्का बनके एकदम तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। ये देखिए, इस तरीके से गर्मा गर्म आप पनीर टिक्का घर पर ही सर्व कर सकते हैं। ये काफ़ी पसंद आएगी ये रेसिपी। देखिए, चलिए अब हम लोग इसे सर्व करते हैं हमारे पनीर टिक्के को। ये देखिए, ग्रेवी वाला पनीर टिक्का हमारा बनके एकदम तैयार है फ्रेंड्स। ये देखिए,
अब हम इसे सर्व करते हैं। चलिए देखिए, इस तरीके से हम लोग इसकी प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी स्वादिष्ट चटपटा हमारा पनीर टिक्का बनके एकदम तैयार हुआ है। अब हम इसके अंदर डालेंगे बटर। इससे काफ़ी अधिक स्वादिष्ट बनके तैयार होएगा। ग्रीन चटनी डालेंगे और बटर को मेल्ट करके हम लोग इसके ऊपर डालेंगे। ये देखिए, आप इसे नान के साथ, रुमाली रोटी के साथ इसे वैसे भी खा सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपको ये पनीर टिक्के की रेसिपी कैसी लगी। लग रहा है ना काफ़ी स्वादिष्ट हमारा पनीर टिक्का।